आज की वीडियो में हम आपको इस डोरमेट को बनाना बताएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको रस्सियों से डोरमेट बनाना बताएंगे। जो आजकल रेडीमेड डोरमेट आ रहे हैं वो इन्हीं रस्सियों से बन रहे हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट होती है। इसके अंदर से सुई बहुत ही आसानी से निकल जाती है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। और जो डोरमेट होता है वो भी बहुत सॉफ्ट होता है। और ये मैंने 3-3 मीटर रस्सियाँ ली हैं, 3 मीटर ग्रीन वाली, 3 मीटर मैंने ब्लू वाली। तो इन्हीं रस्सियों से हम जितना, अगर आपको और बड़ा बनाना है तो आप ज़्यादा रस्सियाँ ले सकती हैं। और ये एकदम इतनी सॉफ्ट है ये रस्सी कि आप एक बार देखना कि बना के इस रस्सी का डोरमेट बहुत सॉफ्ट होती है। अगर आपके पास रस्सी नहीं है तो आप कपड़े से भी बना सकती हैं। तो सबसे पहले देखिए हम क्या करेंगे कि जो हमारी ये वाला रस्सी है इसको इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे और इसे हम राउंड में बनाएंगे, यानी कि गोल गोल घुमा के। और सुई को इस तरीके से हमने इसको 10 इंच के बराबर डबल कर लिया है। और यहाँ से देखिए कितने आसान तरीके से सुई निकल रही है। धागा थोड़ा पक्का लें, ये हमने मोटा वाला धागा ले लिया है। तो देखिए हम इस तरीके से इसमें टाँके लगा रहे हैं। आप देख सकती हैं हम किस तरीके से बीच में टाँके लगा रहे हैं और कितने आसान तरीके से सुई इसके अंदर से पार जा रही है, क्योंकि ये सॉफ्ट है। वरना आप जो चोटियों से बनाते हैं डोरमेट, कपड़े की चोटी बना के ऐसा भी बना सकती हैं, वो भी सेम ही बनता है, लेकिन वो वेस्ट कपड़ों से बनता है। तो आप उसको भी बना सकते हो या फिर इसको रस्सियाँ ला के, ज़्यादा महंगी नहीं आती है रस्सी, ये 60 से 70 रुपये मीटर तक मिल जाती है रस्सी। लेकिन डोरमेट आपका बहुत ही अच्छा लगेगा बनने के बाद में। अगर आप किसी फ्लैट वगैरह में या अच्छे मकान में रहते हो तो वहाँ के लिए इसे ज़रूर बनाएं, क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है ये बनाने के बाद में। तो यहाँ पे देखिए हम इसको धागे को यहाँ से कट कर देंगे अच्छे से पक्का करके। यहाँ से पक्का ज़रूर कर दें जहाँ से भी आप शुरुआत करें। अब देखिए हमने एक ये यहाँ से पूरी लाइन कर ली है। अब हम दूसरी लाइन को भी सेम ऐसे ही करेंगे। देखिए टाँके को हम किस तरीके से निकाल रहे हैं आप देख रहे हैं। और ये हम उल्टी, वैसे उल्टा सीधा इसमें ज़्यादा रस्सी का कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी ये इसकी रॉन्ग साइड होगी और जो सीधी साइड होगी उसे हम आपको पलट के दिखा देंगे किस तरीके से आई है। तो देखिए इस तरीके से बस धागे निकालते हुए जाना है और कुछ नहीं करना है आपको, बस घुमाव देते हुए जाना है और धागे को निकालते जाना है। इसे कितना भी बड़ा आप बना सकती हैं और ये बहुत ही आसानी से बनता जाता है। इसमें कहीं पे भी कोई झोल, मतलब कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। बस आप ऐसे घुमाते जाइए और टाँके लगाते जाइए। ये देखिए बस घुमाना है और टाँके लगाने हैं और बाकी कुछ नहीं करना आपको। यहाँ से भी हम ऐसे ही घुमा दे के, तो देखिए हमने इतना इसको बना लिया है। अब यहाँ से हम इसको, जो ये हमारी रस्सी है 3 मीटर, ये हमारी यहाँ तक लग गई है। अब इसको हम यहाँ पे कंप्लीट कर देंगे। उसके बाद हम ग्रीन वाली रस्सी लेंगे, जो हमने ग्रीन वाली ली है इसको यहाँ से अच्छे से पक्का कर देंगे हम।
तो देखिए अब हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं। तो इसको भी हम सेम तरीके से ऐसे ही लगा रहे हैं जैसे हमने इसको लगाया है। और ये धागे वगैरह जो दिख रहे हैं ये सब हमारे उल्टी साइड को आ जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से इसको भी लगाएंगे और ये दो कलर में बहुत ही प्यारा लगता है। आप चाहें तो एक कलर में भी बना सकती हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताया करो जो भी हमारे वीडियो देखते हैं, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनका हम तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। और देखिए यहाँ से पूरे में टाँके लगाएंगे। अगर आपको हमारी वीडियो समझने में कहीं कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम आपकी रिप्लाई देंगे। अगर आपको कहीं पे भी कोई दिक्कत आ रही है, अगर आप हमसे कोई डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं तो भी हमें कमेंट करके बताइए। तो देखिए इस तरीके से ये देखिए इसकी चौड़ाई काफ़ी बढ़ गई है, हम इसको कर रहे हैं। तो अब यहाँ से इसको ग्रीन वाली को भी ऐसे ही बस लपेटते हुए जाना है और टाँके लगाते हुए जाने हैं आपको, और कुछ नहीं करना है। ये देखिए यहाँ से राउंड राउंड, मतलब कितना भी बड़ा बना लीजिए आप इसे, जितना बड़ा बनाना चाहें उतना बड़ा बना सकती हैं। बस गोल गोल घुमाते हुए जाना है, टाँके लगाते हुए जाना है। और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इसे बनाने में, बस इसमें 1 से 1.5 घंटा लग जाएगा अगर आप बहुत बड़ा बना रहे हो। इसमें तो मुझे आधा घंटा ही लगा था क्योंकि मेरा थोड़ा छोटा था ये। बस मैंने ऐसे पकड़ा और देखिए डबल डबल में भी हम टाँके लगा सकते हैं, यानी कि 2 बार कर लीजिए इसको फोल्ड और 2 बार में डबल डबल में से भी टाँके हम आसानी से निकाल सकते हैं। लेकिन धागा थोड़ा पक्का लें, मेरा ये मोटा वाला धागा है। तो यहाँ से देखिए सेम कलर के भी धागे आते हैं जो हम रजाई वगैरह में डालते हैं, ऐसे मोटे धागे मिलते हैं सेम कलर के, आप वो भी धागे भी इसमें यूज़ कर सकती हैं। और इसको जब भी आप रस्सी में से धागा वो कपड़ा वो लें, इसकी जो प्लास्टिक है उसको थोड़ा सा ज़्यादा ही लें ताकि उधड़े ना। ये देखिए इस तरीके से करते हुए जाना है आपको। ये हम 3-3 में से ले रहे हैं ताकि वो भी मजबूत हो जाए। तो पूरा ही इसको हम कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ऐसे घुमाव देते हुए बस बनाते हुए जाना है आपको।
जहाँ से धागा ख़त्म हो जाएगा वहाँ से पक्का करके इसको हम कट करके दोबारा से इसमें धागा डाल लेंगे। तो यहाँ से हमारा ख़त्म हो गया है, तो यहाँ से अच्छे से नॉट लगा देंगे और इसको यहाँ से कट कर देंगे। तो देखिए हमने हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है यहाँ से। तो हमने इस तरीके से इसमें अब डबल डबल टाँके भी लगा रहे हैं हम। देखिए इस तरीके से एक बार और टाँके लगा रहे हैं ताकि और मजबूत हो जाए ये। पूरे को ऐसे ही देखिए कंप्लीट करेंगे। हम आपको पूरा ही दिखा रहे हैं ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए बनाने में। तो देखिए हम 3-3 के नीचे से ले रहे हैं इसको सुई को और इस तरीके से बस टाँके लगा रहे हैं। और थोड़ा सा पास पास से ही लें ताकि जब हम इसको सीधा करें तो इसमें गैप ना दिखे, गैप नहीं दिखना चाहिए बिल्कुल भी। आप चाहें तो जैसे अभी हम इस साइड से ला रहे हैं, फिर दोबारा से आप उस साइड से ला के सुई को और फिर से बना सकती हैं। अगर आप इस डोरमेट को मार्केट से ख़रीदोगी तो आपको 250 से लेके 300 रुपये तक का ये पड़ेगा, लेकिन आपका जो ये रस्सी है वो कम की मिलेगी और आप घर पे ही इसको इजीली बना सकती हैं। तो देखिए अब हम यहाँ से इसको ऐसे 3-3 में से लेके पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ से हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसको हम यहाँ से भी अच्छे से मजबूत कर देंगे ताकि जो इसका लास्ट है वो अच्छे से मजबूत हो जाए, वो निकले ना। अगर इसमें से थोड़ा बहुत भी धागा निकल रहा है तो उसे आप कैंडल या मोमबत्ती से, मतलब सॉरी मोमबत्ती से ही जला सकती हैं, क्योंकि ये जल के एकदम टाइट हो जाता है, फिर इसमें रस्सियाँ नहीं निकलती। तो देखिए बनने के बाद में कुछ इस तरीके से इसका लुक आ रहा है। आप चाहें तो यहाँ पे कपड़े की गोटा पट्टी भी लगा सकती हैं। तो मेरा ये इतना बड़ा बन के आया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं दोबारा से एक नई वीडियो के साथ।